अपने हुनर और कौशल के दम पर महिलाएं अब हर क्षित्र में इतिहास रच रही हैं पहली जो काम सिर्फ लड़कों के लिए माने जाते थे आज उन्ही जगों पर लड़कियां भी परचम फैरा रही हैं ऐसी ही सफलता की एक जीती जाकती मिसाल है अरोनाचल प्रदेश में जन्मी 21 साल की रिंकी महतो एक मध्यमवर्गे परिवार से आने वाली रिंकी कौलिफिकेशन से एक सिविल इंजिनियर है आम लड़कियों से अलग रिंकी का सफर शुरू हुआ 2019 से जब उन्होंने ओडिशा के सीवी रमन कॉलिज में सिविल कोर्स में दाख्रा लिया रिंकी ने एक ऐसे क्षित्र को ट्रेनिंग के लिए चुना जो प्राया पुरुशों के लिए ही माना जाता है मेरे सरकल में बहुत लोगों ने मुझे डिसकरेज किया कि प्लम्बिंग क्यों चूज करना है सिविल इंजिनियर बन के इतना रिस्पेक्ट नहीं मिलता इस काम को और विमन्स नहीं रहती है इस काम में बहुत कुछ बोला बट मैं डिटर्मिनेंट थी कि मुझे यही करना है प्लम्बिंग और हीटिंग इंडस्ट्री के क्षित्र में अपने राची का प्रतिनिधित्व करते हुए 2021 में आयोजित इंडिया स्किल प्रतियोगिता में प्रम्बिंग शित्र में हिस्से लेने वाली वो पहली महिला प्रतियोगी बनी रिंकी का ये सफर आसान नहीं था स्टेट लेवल कॉमपेटिशन के एन पहले कोविट का प्रकोप अपने चरम पर था लेकिन रिंकी ने हार नहीं मानी और सारी मुसीबतों को पीछे छोड़ते हुए स्टेट कॉमपेटिशन में जीत हासिल की स्टेट लेवल के बाद रिंकी ने रीजिनल और बाद में नैशनल में भी अपना सिक्का जमाया और अब उसका लक्षे अक्टोबर 2022 में शंगाई में होने वाली वर्ल्ड स्किल्स प्रतियोगिता में भाग लेना है अपने हुनर मंद हाथों से रिंकी वो कमाल कर रही है जो अच्छे अच्छे नहीं कर सके रिंकी ने ये साबित कर दिया है कि लड़का हो या लड़की प्रतिभा और हुनर केवल होसलों का महताज है